सो हेलो गाइज, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube channel technical Pankaj zone में। और आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं बी की KYC आप किस प्रकार से करोगे उसका कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मैं आपको देने वाला हूं। तो सबसे पहले गाइज कि यहां पर जो पहला इंस्ट्रक्शन है कि यहां पर जो KYC का स्लॉट जारी किया गया है, ये KYC केवल एक बार आपको मिलेगा। अगर इसमें किसी भी प्रकार का आपसे मिस्टेक हो जाता है तो फिर दोबारा आप KYC नहीं कर पाओगे। अब जब सेकेंड राउंड इनका स्टार्ट होगा तब जा करके आप KYC का प्रोसेस कर पाओगे। यानी कि जब सेकेंड राउंड कब इनका स्टार्ट होगा इसका कोई अभी नोटिफिकेशन नहीं है, तो इसका आप विशेष ध्यान रखिएगा। ओके गाइज, तो यहाँ पर अगर आपके पास KYC के लिए पासपोर्ट है तभी आप यहाँ पर KYC करना, अदरवाइज नेक्स्ट राउंड का आप इंतजार करना। तो जैसा कि गाइज यहाँ पर हम प्रोफाइल के सेक्शन में है, मैं आपको लाइव करके दिखाता हूँ यहाँ पर कि किस प्रकार से हमें यहाँ पर KYC का प्रोसेस करनी है। ओके गाइज, तो जैसा कि यहाँ पर जो आपका प्रोफाइल का सेक्शन है, प्रोफाइल के सेक्शन में हमें आ जाना है और देन यहाँ पर आप देखेंगे अकाउंट अबाउट एंड सेटिंग का ऑप्शन है। तो यहाँ पर क्या करना है, हमको अकाउंट के सेक्शन पे आना है और जैसा कि यहाँ पर आप देखोगे कि ऑप्शन है लास्ट में आपका KYC वेरिफिकेशन का। तो KYC वेरिफिकेशन में आप क्लिक करोगे तो आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, जिसमें यहाँ पर ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन दिया गया है। ये जो इंस्ट्रक्शन है ये जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। तो सबसे पहले कि गाइज यहाँ पर आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स में इन्होंने जो मेंशन किया है कि provide your passport for visual scanning, make sure the passport is not expire और फिजिकली डैमेज। तो आप अपना जो अगर आप पासपोर्ट से अगर आप यहाँ पर KYC कर रहे हो, जैसे कि अगर आपके पास पासपोर्ट है तो आपका जो पासपोर्ट है वो डैमेज नहीं होना चाहिए, उसमें जो लिखा हुआ रहता है वो क्लियर होना चाहिए। ओके गाइज, आगे यहाँ पर बताया कि मोर आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट्स, जैसे मतलब कि पासपोर्ट के अलावा जो और भी आईडीज हैं, फॉर एग्जांपल ड्राइवरी लाइसेंस हो गया, आईडी कार्ड हुआ, रेजिडेंस परमिट का हुआ, ये क्या होगा नेक्स्ट राउंड में ये एक्सेप्ट किया जाएगा, यानी कि ये जो ऑप्शन है ये सपोर्ट करेगा नेक्स्ट राउंड में। ओके गाइज, तो इसका आप विशेष ध्यान रखना कि पासपोर्ट अगर आपके पास है तभी आप इस ये जो कंटिन्यू का ऑप्शन है कंटिन्यू पे आप यहाँ पर क्लिक करके और जो आगे का स्टेप है वो आप क्लियर करना। ओके, तो अब नेक्स्ट यहाँ पर जो बताया इन्होंने फेस ऑथेंटिकेशन का, तो यहाँ पर फेस में इन्होंने ये भी बताया कि take a video with your phone camera on a clean background. Clean background यानी कि जो पीछे का बैकग्राउंड होता है वो यानी कि एकदम क्लीन होना चाहिए, उसमें कोई आपको जैसे कि एडिट वगैरह नहीं करना है। Please remove remove any decoration that may cover your face. तो जैसे ही गाइस जो आप सेल्फी लोगे आपका बैकग्राउंड जो है आप खासतौर से आप वाइट कलर का रखना। फेस वेरिफिकेशन में जब आप सेल्फी लोगे तो बस केवल आपका फेस होना चाहिए, आपके फेस पे ना सनग्लास होना चाहिए और ना ही मास्क आप पहने हुए होना चाहिए, इसका आप विशेष ध्यान रखना। और नेक्स्ट यहाँ पर जो इन्होंने इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है रिजल्ट नोटिफिकेशन, तो रिजल्ट नोटिफिकेशन में जैसे ही गाइस अगर आपने पासपोर्ट से यहाँ पर अपना KYC कंप्लीट किया है तो ये जो वेरिफिकेशन का जो टाइमिंग है ये आपका चौदह दिन के अंदर वेरीफाइड हो जाएगा आपका KYC.
ठीक है गाइज, तो ये रहा आपका डॉक्यूमेंट जो रहेंगे KYC के लिए, वो अभी करंट में पासपोर्ट का रहेगा। तो ये रहा इन्फॉर्मेशन आपका KYC से रिलेटेड। अगर हम यहाँ पर नेक्स्ट राउंड में अगर क्या यहाँ पर कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो जो आगे का ऑप्शन आई आएगा वो हम देखते हैं। लेकिन गाइज अभी मेरे पास क्या है कि पासपोर्ट नहीं है, इस वजह से मैं यहाँ पर आपको लाइव करके नहीं दिखा पा रहा हूँ। इसलिए गाइज अगर पासपोर्ट का कोई ऐसा मेरे मेम्बर्स होंगे जिनका पासपोर्ट से अगर उन्होंने अपना यहाँ पर वेरिफिकेशन किया है तो मैं उनसे मंगवा करके आपको लाइव दिखा दूंगा अपने चैनल पर। ओके गाइज, तो ऐसे ही बने रहिए आप हमारे चैनल पर। मैं आपको हर एक नोटिफिकेशन का जो update आते हैं उसका इन्फॉर्मेशन आपको हम अपने चैनल पर देते रहेंगे। अगर गाइज video में बताई गई इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर करना, साथ में अगर अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को ऑन कर लेना ताकि हमारी हर नई video का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो जैसे ही गाइज ये रहा आपका bee network से रिलेटेड KYC का नोटिफिकेशन, ऐसे ही गाइज जैसे ही पाई नेटवर्क का भी KYC अगर होगा तो वो भी मैं आपको लाइव करके दिखाऊंगा। अदर भी जो माइनिंग एप्लीकेशंस हैं, फॉर एग्जांपल आपका अल्फा नेटवर्क हुआ, bee network तो मैंने ये बताया ही है, और उसके एवज में आप अल्फा के अलावा जो टाइम स्टॉप एप्लीकेशन है, और जैसा कि यहाँ पर मैंने ईगल नेटवर्क का भी मैं अपने चैनल पर इंफॉर्मेशन देता हूँ। तो ईगल में तो जैसा ही गाइज वहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई जैसे कि यहाँ पर KYC की ज़रूरत नहीं था, वहाँ पर डायरेक्ट उन्होंने वॉलेट लॉन्च किया और वॉलेट में ही जो ट्रांजेक्शन्स हो रहे हैं वो प्राइवेट की के अकॉर्डिंग हो रहा है। ठीक है गाइज, तो ये रहा आज का update. अब जो नेक्स्ट update आएंगे उसका भी आपको इन्फॉर्मेशन हमारे चैनल पर मिल जाएगा। और मिलते हैं गाइज अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद।